Rajkumar Rao का bheed movie का Trailer आ चुका है और ये Trailer देखने के बाद में यही लग रही है कि बहुत सारे ऐसा सच्चाई जो चीज़ होती है वो सबको नहीं पता होती है, लेकिन ये मूवी देखने के बाद में मालूम चल जाएगा। 2020 में और जिस हिसाब से हर एक कंट्री में हालात हुआ था, हर एक कंट्री में जो बुरा हाल था कोविड नाइन्टीन को लेकर, यानी लॉकडाउन हुआ हर एक जगह पे और हर एक जगह पे ऐसा बुरा हाल हुआ कि कहीं का कोई भी नहीं रहा। हालांकि जो अमीर आदमी था, जो लोग के पास पैसा था, उसके लिए तो कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन जो गरीब आदमी था, जो वर्कर था, वो हर एक जगह पे जाए कमाने वाला आदमी था, वो लोग के लिए बहुत ही मुश्किल हुआ। बाहर में रहकर जब काम नहीं है तो खा नहीं सकते हैं, घर जा नहीं सकते हैं, तो ऐसा सिचुएशन पे ही आधारित है ये मूवी। और bheed में आपको Rajkumar Rao और भूमि पेडनेकर और भी बहुत सारे कलाकार आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे। लेकिन जो सच्चाई दिखाई गई है, जो बातें दिखाई गई है, वो सुनने के बाद में हर एक चीज़, यानी कि जो जमात वाला बात था वो भी दिखाई गई है इसमें। अब क्या इसमें सोनू सूद का जो किरदार था, जो वो अपना काम किए हुए थे, जो भी किए, लेकिन वो किए हुए थे आदमी को अपनी जगह से मतलब दू-, दूसरी जगह पे ट्रांसपोर्ट करना, वो भी इसमें दिखाता है कि नहीं। इसमें ये भी जो नॉर्मल अगर एक सोचेंगे सिर्फ पैदल चल के तो जाने का है, सिर्फ यही तो खाने का नहीं मिला है, लेकिन कुछ ऐसी डीप जो बातें हैं, जो डीप है, जो कुछ लोग नहीं जान पाएंगे, जो औरतों वाला प्रॉब्लम वाला है, वो चीज़ भी इसमें कुछ ना कुछ बताया गया है। जैसे कि भूमि पेडनेकर बोलती है एक बात, वो सब देखने के बाद में ये लगता है कि हाँ, इस मूवी से उम्मीद है और ये मूवी बहुत ही अच्छा खासा ऑडियंस के दिलों पर छाएगी। Rajkumar Rao का जो रोल है, जो अपना रोल निभाए हुए हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से निभाए हैं। अब जब ये मूवी आती है 24 मार्च को, उस वक्त देखेंगे कि ऑडियंस को किस हिसाब से पसंद आती है। जो सिचुएशन जब इंडिया बटा हुआ था, इंडिया और पाकिस्तान, उस वक्त हुआ था, सेम वैसा ही हालात इस वक्त भी हुआ था। बशर्ते ये अपना अपना स्टेज का अलग अलग मतलब प्रॉब्लम होता है, अपना अपना एक अलग अलग इस बॉर्डर से इस बॉर्डर में नहीं घुस पाएंगे, उस चीज़ भी इसमें दिखाया जाएगा, ऐसा हाँ कैसा सिचुएशन झेला गया था। ऐसा रियल भी हम लोग देखे हैं कि बहुत सारे लोग पैदल जाकर अपना घर पहुंचे थे हर एक जगह पे, हर एक कंट्री में। लेकिन क्या इसमें ये सच्चाई होता है क्या? इस मूवी में कुछ जगह पे बंदूक का फायर भी होता है, तो ऐसा तो कुछ शायद रियल में नहीं हुआ था, हम लोग जान नहीं पाए हैं, लेकिन शायद कुछ जगह पे हुआ होगा, तो इसके लिए उसमें रखा गया है। अनुभव सिन्हा का क-, कोई भी मूवी जो आया हुआ है, मुल्क हो या और भी बहुत सारे ऐसा मूवी हो, वो उसमें वो रियल स्टोरी पे ज़्यादा बनाते हैं। तो देखते हैं इस मूवी का किस हिसाब से अनुभव रहता है उनका और किस हिसाब से ऑडियंस खींच पाते हैं। ये एक रियल स्टोरी है, तो देखते हैं क्या होता है। Rajkumar Rao और कुछ कैरेक्टर को ही लेकर इसमें बनाया गया होगा, लेकिन अब पूरा देश में, पूरा इंडिया में किस हिसाब का लोग झेले होंगे, किस हिसाब के रहे होंगे, और सब हम लोग इस मूवी को देखकर महसूस कर सकते हैं।
जो गरीब आदमी है उसी के ऊपर कहीं पे भी जैसा भी हो उसी के ऊपर अत्याचारी होती है। जो अमीर है वो तो हमेशा बच ही जाते हैं, वो हमेशा अपने जगह पे सुरक्षित रह ही जाते हैं। ओवरऑल अगर आप लोगों ने ये Trailer देख लिया होगा तो आप लोगों को कैसा लगा हुआ आप लोग कमेंट में बताएं। नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डालूंगा, आप लोग वहाँ से भी जाकर देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड आप लोग इस चैनल को भी subscribe करें। आप लोगों को यहाँ पे एक से बढ़कर अपडेट मिलेगी। आप लोग इसको अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं तो 24 मार्च को आप लोग सिनेमा घरों में जाकर देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है, मूवी अच्छा होगी और ऑडियंस इस मूवी को पसंद भी करेंगे। चलिए मिलते हैं एक और अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।